Hey family, welcome back. मैं हूं निधि और आप देख रहे हैं Nidhi's Pink World. इस चैनल पे मैं शॉपिंग haul और स्टिचिंग से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करती हूं। अगर आप इन टॉपिक्स में इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज का मेरा haul Flipkart का bedsheet haul है, जिसमें कि मैंने आफ्टर वॉश रिव्यू शेयर किया हुआ है। ये फर्स्ट bedsheet लक्षिता इंटरप्राइजेज का है, जो कि 507 रुपीज़ में मैंने ऑर्डर किया है। इसका लेंथ देख पा रहे हैं, किंग साइज के बेड पे मैंने बिछाया हुआ है इसको। प्योर कॉटन का bedsheet है, जिसमें कि 2 पिलो कवर भी मिलते हैं आपको। चेन के साथ मिल जाता है आपको पिलो कवर। लेंथ और विथ पिलो का बिल्कुल परफेक्ट है। 2 टाइम या 3 टाइम मैंने वॉश कर दिया है इस bedsheet को, I think, या उससे भी ज़्यादा। बिल्कुल भी कलर डल नहीं हुआ है। फैब्रिक की क्वालिटी भी आप पास से देख पा रहे हैं, ना ही कलर निकला है वॉश करने के बाद। जैसा रिसीव हुआ था बिल्कुल वैसा ही है। बहुत से bedsheet ऐसे होते हैं जिसका लेंथ और विथ कम हो जाता है आफ्टर वॉश, या कलर भी निकलता है। इस bedsheet में कुछ भी नहीं निकला है। साइड से स्टिचिंग की हुई है, बैक साइड से फैब्रिक आप देख पा रहे हैं। अगर आपको ये bedsheet पसंद है तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। ये नेक्स्ट मेरा bedsheet है, जिसमें भी 2 पिलो कवर और एक डबल बेड का bedsheet मिल जाता है। ये पिलो है इसका, 2 पिलो मिलते हैं। पिलो का साइज नॉर्मल पिलो से थोड़ा सा छोटा है। आप देख पा रहे हैं इसको पास से। फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई का टैग लगा हुआ है इस पे। प्योर कॉटन का फैब्रिक है, फैब्रिक बहुत ही अच्छा है। 3 या 4 टाइम वॉश हो चुका है ये bedsheet. लेंथ भी बिल्कुल भी कम या ज़्यादा नहीं हुआ है, ना ही बबल्स आए हैं। प्योर कॉटन की bedsheet है, जैसी थी बिल्कुल वैसी ही है, कलर भी नहीं निकला है। मशीन वॉश किया हुआ है मैंने। फैब्रिक की क्वालिटी और लेंथ बिल्कुल परफेक्ट है। किंग साइज का bedsheet है ये भी। मैं प्राइस मेंशन कर दूंगी मैंने कितने में लिया था, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। ये फैब्रिक की क्वालिटी आप पास से देख पा रहे हैं। वाइट कलर के बेस पे फ्लावर्स और बटरफ्लाई बने हैं। एक साइड से स्टिच है और बाकी तीनों साइड से इसमें साइड का किनारी वाला जो पोर्शन होता है वो है, जिससे स्टिच करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बिछाने के बाद का ये लुक है, आप देख पा रहे हैं। ब्लैक वाले bedsheet से थोड़ा सा छोटा है ये, पिलो कवर भी थोड़ा सा छोटा है, बट फैब्रिक की क्वालिटी अच्छी है। अगर आपको ये bedsheet पसंद हो तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। इसका भी लिंक मैं दे दूँगी।
आप देख पा रहे हैं मैंने पिलो के ऊपर ऐसे रख के दिखाया हुआ है। थोड़ा सा छोटा मिलता है हमें और इसमें कोई सा भी चेन नहीं मिलता है आपको पिलो में, जैसे कि ब्लैक वाले में हमें मिला था। लक्षिता इंटरप्राइजेज ब्रांड का था वो। उस वाले bedsheet से इसका प्राइस भी थोड़ा कम है, उसके अकॉर्डिंग लेंथ भी थोड़ी सी कम है और पिलो का साइज़ भी थोड़ा सा कम है, बट मेरे पिलो में आ जाएगा। थोड़ा सा टाइट होता है बट आ जाता है। चेन होता है तो उसकी बात ही अलग होती है, निकलता नहीं है। ओवरऑल ये bedsheet भी बहुत अच्छा है, अकॉर्डिंग टू प्राइस आप ले सकते हैं। ये नेक्स्ट bedsheet है, I think trend brand का है, ये स्टिकर लगा हुआ है। मेरी फेवरेट bedsheet है ये, कलर वाइज और विथ लेंथ बहुत ही परफेक्ट है इसका। पिलो का साइज तो बहुत ही बड़ा दिया है और साइड साइड से इसमें किनारी भी स्टिच की हुई है, जो कि बाकी दोनों पिलो कवर्स में नहीं थी। बहुत ही बड़े साइज का पिलो मिल गया है, मेरे पिलो से बहुत ही बड़ा पिलो का कवर है ये। आप देख पा रहे हैं दोनों पिलो कवर को मैंने एक साथ रख के दिखाया है, कितना डिफरेंस है दोनों के साइज में, I mean length width में। एक साइड से स्टिच किया हुआ है ये और बाकी साइड से किनारी बनी हुई है। वाइट बेस पे पूरे bedsheet पे ये I think flamingo बोलते हैं वो बने हुए हैं, पिंक कलर के, ग्रीन कलर की फ्लावर है। ये भी प्योर कॉटन का bedsheet है। इसका भी प्राइस मुझे याद नहीं है, मैं लगा दूंगी स्क्रीन पे। क्वालिटी बहुत अच्छी है। यहाँ पे ब्रांड का नाम का टैग है, प्लस इसको कैसे वॉश करना है वो भी है। मशीन वॉश ही किया था मैंने सारे bedsheet को, I think सब लोग वही करते हैं आजकल। ये आप देख पा रहे हैं पिलो का साइज, प्लस बिछाने के बाद लुक कैसा आ रहा है ये भी देख पा रहे हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें ऐसे ही वीडियो के लिए। फैब्रिक की क्वालिटी आप पास से देख पा रहे हैं। सारे bedsheet कॉटन के हैं। ये पिलो देख पा रहे हैं, पिलो के साइज से कितना बड़ा कवर है। इसमें भी कोई चेन नहीं मिलती है बैक वाले के जैसे, I mean black वाले के जैसे। ये साइड वाला पोर्शन है, इसका भी लेंथ और विड्थ बिल्कुल सही है। अगर आपको ये bedsheet पसंद हो तो बिल्कुल ले सकते हैं, मैं लिंक डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन में। ये नेक्स्ट bedsheet है, ये भी प्योर कॉटन का ही bedsheet है। सारे bedsheet का मैंने जब लिया था तभी भी रिव्यू किया था, ये आफ्टर वॉश रिव्यू है। वाइट बेस पे पूरे फ्लावर बने हुए हैं। मेट्रो लिविंग ब्रांड का है ये, 300 समथिंग का है। इसको तो मैंने बहुत ही बार वॉश कर दिया है, बट कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है इसके फैब्रिक में। आफ्टर वॉश फैब्रिक और भी थिक हो गया है, I mean बहुत मोटा हो गया है, कोई भी कलर नहीं निकला है। ये तो ऑलरेडी वाइट है, इसमें से कलर निकलने के चांसेस बहुत कम है। ब्लैक वाले के जितना चौड़ा और लंबा नहीं है, बट ये डबल बेड पे आ जाता है।
साइड से आप देख पा रहे हैं कितना मैंने अंदर किया है, प्लस फैब्रिक की क्वालिटी देख पा रहे हैं। ये बैक साइड है इसका। ओवरऑल ये bedsheet भी बहुत अच्छी है, अगर आपको पसंद हो। इसमें और भी कलर ऑप्शंस हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं, मैं लिंक दे दूँगी। ये नेक्स्ट bedsheet है ग्रीन कलर का, ये भी प्योर कॉटन का bedsheet है। ये भी वाइट बेस ही है, ज़्यादातर मुझे वाइट बेस के bedsheet ही अच्छे लगते हैं। इसका पिलो भी ओके ओके है, ना साइज बहुत बड़ा है ना छोटा है। ये भी फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई का ही है। दो पिलो आए हैं, इसमें भी कोई चेन नहीं मिलती है, ओनली ब्लैक वाले में ही मुझे अभी तक चेन रिसीव हुआ है। ये इसका bedsheet है, बहुत ही वाइब्रेंट कलर है। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे आपको। ये साइड में लेबल लगा हुआ है ब्रांड का, प्लस वॉश कैसे करना है उसके लिए। ब्लैक वाले के अकॉर्डिंग इसका साइज थोड़ा सा छोटा है, बट ऐसा नहीं है कि बेड पे आएगा नहीं, किंग साइज के बेड पे आ जाता है। ये बैक साइड से पहले से ऐसा ग्रीन टाइप का कुछ कलर लगा हुआ था। ये भी कई टाइम वॉश हो चुका है, बट कलर नहीं गया है इसका। थोड़ा सा लाइट तो होता ही है। ये फैब्रिक आप पास से देख पा रहे हैं, बिछाने के बाद भी मैं दिखा दूंगी। इसका साइज आप देख पा रहे हैं थोड़ा सा छोटा है, बट फैब्रिक बहुत अच्छा है, कलर भी बहुत अच्छा है। ये साइड से स्टिचिंग हो रखी है इस bedsheet में भी, ऐसा नहीं है कि धागे निकले हैं। ये आप नीचे वाला लेंथ वाला एरिया देख सकते हैं, ब्लैक वाले से बहुत छोटा है, बट बेड में टक हो जाता है। क्वीन साइज के बेड में ये अच्छे से आएगा। ये नेक्स्ट एक और bedsheet है, ये मेरा फेवरेट bedsheet है पिंक वाले के बाद। ये भी प्योर कॉटन का ही है, येलो कलर का है। इसमें और भी कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे आपको। साथ में दो पिलो आते हैं। ब्रांड का नाम मुझे याद नहीं है, मैं स्क्रीन पे लगा दूंगी, प्लस प्राइस भी लगा दूंगी। क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी। आफ्टर वॉश कलर थोड़ा सा लाइट हुआ है, क्योंकि वैसे भी धूप में डालना होता है या मशीन में कई राउंड वॉश करना होता है तो, बट क्वालिटी में कोई अंतर नहीं आया है। फैब्रिक में भी कोई बबल्स वगैरह कुछ भी नहीं आए हैं। इसके में भी बहुत सारे कलर ऑप्शंस हैं, I mean green, pink, 2-3 colour options हैं। ये आप पिलो देख पा रहे हैं। अगर आपको पसंद हो और आप लेना चाहते हो तो मैं इसका भी लिंक दे दूँगी। प्योर कॉटन का है ये। ये बैक साइड से, ये मेरा पिलो ही थोड़ा सा बड़ा है, ज़्यादातर कवर्स इसमें छोटे पड़ जाते हैं।
बट फैब्रिक बहुत अच्छा है। नेक्स्ट ये मेरा एक सिंगल बेड का bedsheet है। यही bedsheet मुझे सही नहीं रिसीव हुआ था। लेने के टाइम तो प्योर कॉटन था, ये बैक साइड है, बट आफ्टर वॉश, कुछ वॉश के बाद इसमें बबल्स निकल आए हैं पूरे bedsheet में। कुछ मिक्स टाइप का फैब्रिक था तभी इसमें बबल्स आए हैं। 196 रुपीज़ का है, मेट्रो लिविंग ब्रांड है इसका। और भी कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे, बट मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ये bedsheet ना लें, क्योंकि बबल्स आ गए हैं तो ये चुभते हैं बैठने लेटने पे। ये पास से आप देख पा रहे हैं कितने सारे बबल्स हैं। कुछ वॉश में ही ये पूरी bedsheet ख़राब हो गई है, क्योंकि मिक्स वाला फैब्रिक है इस वजह से। अगर आप ये लेना चाहते हो तो बिल्कुल ना लेना, मेरी तरफ से बिल्कुल ना है इसके लिए, बट मैं इसका लिंक दे दूँगी, आप इंटरेस्टेड हो तो चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट मैंने ये 8 पिलो कवर्स का सेट लिया हुआ है। ये भी सेम फर्स्ट वाले bedsheet के जैसा है, I mean single वाले bedsheet के, शुभ लिविंग का है। स्टिचिंग क्वालिटी भी बिल्कुल अच्छी नहीं है। 2-3 वॉश के बाद ये आप देख पा रहे हैं साइड से स्टिचिंग खुल गई है, प्लस इसमें भी पूरे बबल्स आ गए हैं। ये 2 का सेट है। नेक्स्ट एक और है, ये जिस पे पीकॉक बना हुआ है, इस पे भी पूरे बबल्स आ चुके हैं। बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अगर आप ऐसे पिलो कवर लेना चाहते हो तो बिल्कुल ना लें, क्योंकि फैब्रिक प्लस स्टिचिंग दोनों चीज़ अच्छी नहीं है। अगर आपको वीडियो पसंद आए उसके लिए thanks for watching.